दोस्तों, प्रतिवर्ष हम लोग 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस यानी World Environment Day के रूप में मनाते आ रहे हैं और इस वर्ष भी आज 5 जून को पूरे विश्व भर में पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का क्या उद्देश्य है तथा 2023 विश्व पर्यावरण दिवस की थीम क्या है। तो सबसे पहले हम सब जानते हैं कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है। दोस्तों, हर साल विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का जो मूल उद्देश्य है वह है पर्यावरण का संरक्षण करना, यानी पर्यावरण में उपस्थित नदी, तालाब, झील, सागर, जंगल, पहाड़, पशु पक्षी आदि का संरक्षण करना है और ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन तथा प्रदूषण के खतरों के प्रति लोगों को जागरूक करना है, ताकि हर इंसान पर्यावरण के महत्व को समझ सके और पर्यावरण को बचाने का काम करे। क्योंकि हम जिस पर्यावरण में रहते हैं वह यदि शुद्ध रहेगा तब हम भी शुद्ध व स्वस्थ रहेंगे। दोस्तों, पर्यावरण दूषित होने की दशा में हम सब न सिर्फ गंभीर बीमारियों का शिकार होंगे, बल्कि ग्लोबल वार्मिंग तथा जलवायु परिवर्तन जैसी समस्याओं से भी दो चार होंगे। अब बात करते हैं विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम की। तो 2023 की थीम है प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान, यानी बीट प्लास्टिक पोल्यूशन। इस समय देखा जाए तो प्लास्टिक प्रदूषण बहुत ही तेज़ी से फैलने वाला कारक बन गया है। इसकी चपेट में आज हर घर, आंगन, कुआं, तालाब, नदियां आदि से लेकर सागर तक गंभीर रूप से पट गए हैं, जिसकी वजह से अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। दोस्तों, जब प्लास्टिक का कचरा धरती पर मौजूद विभिन्न जल स्रोतों में पहुंच जाता है तब यह एक गंभीर समस्या बन जाता है। लकड़ी और कागज़ की तरह हम इसे जला भी नहीं सकते, क्योंकि प्लास्टिक के दहन से कई सारी हानिकारक गैसें उत्पन्न होती हैं, जो कि पृथ्वी के वातावरण और जन जनजीवन के लिए काफ़ी हानिकारक है।
अगर अभी इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो सन 2040 तक अन्य स्थलों का क्या कहें, महासागरों तक में तीन गुना ज़्यादा प्लास्टिक हो जाएगा। तब स्थिति और भी भयावह हो जाएगी। प्लास्टिक प्रदूषण की वजह से तो हम बीमार होंगे ही, बहुत से वन्य जीव भी मर जाएँगे। अतः हम सबको प्लास्टिक प्रदूषण को बढ़ाने की नैतिक ज़िम्मेदारी लेते हुए अब उसको कम करने की दशा में अग्रसर होना होगा। तभी हम सब अपने आने वाली नई पीढ़ी को एक बेहतर कल दे सकेंगे। धन्यवाद।